रे सिंधिले, क्योरे, बड़े घर में कोई त्यवार है क्या? हाँ, मलेशिया से रतनम की बीबी और बेटा आ रहे हैं इतने साल से नहीं आने वाले अब क्यों आया है? रतनम के बेटे दुराई के लिए लड़की देखने आ रहे हैं अच्छा है, इसी बाहने आय तो, क्यों मामा, बली के लिए जा रहे हो क्या? हाँ, बाई, कांदे वेल के लिए बली जेकर पोंगल रखना है ना? अच्छा, मेरे लिए भी रखना है, मैं आउंगा खेक है, चल बाई, जल्दी कर, अटे जल्दी पहुंचना है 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 अच्छा बाई, जल्दी काली विकाल कसल के लुष, जखास बयाने, है हम handlar मिनस्रासीका टात्राव है है आस मेरे में, को डायिए, को जफेः ये, को जबीर, को प champion, काल्या है वह है, बाई! एपाल, भाई-प", लोड़ो, बाई, आखुँना, बाऌइ? परिशान नग कर अरे तुम लोग नाज क्यों रहे हो यार जमाई राजा आया है ना बहुरन से पोहन वो रत्नम का बेटा अए सुनना वो तो अभी आ रहा है रास्ते में होगा अगल हो गई हो तुम लोग तो ने कुन है क्या रहे सुच बार बार आफ कर रहा है और यह सब क्या है कौन है तू आइम डखलस ब्रो गंदी प्याली जैसी तेरी शकल अपने आपको डखलस बुला रहा है ए कौन लाया इसे यहां मही लेकर आया इसे पपलिक में यह मुझे लेकर आया है प्यार मेरा पहना प्यार का मेलेशिया से आने वाला कुट्व की चेन पेहन के चपल चुट अने वाला जैसा की लग रहा है यह भाई जबान था था से साओने वाले माड़ू यह इस टॉप शाटे मिलेशिया सब्स्टॉub इतना गुस्सा हो रहे तुम कौन हो ब्रो बेकार किसी को असी नहीं आई ये मेरे दोस्त हैं मेरे ओपर नहीं आसेंगे गल्ती हमारी है इसलिए हम लोग चुप हैं वरना तू तो गया था क्यों रहे दुराई को लाने को का था ये कौन सा नमूना उठा के लिए इसकी शकल द हां बोलिए ऐसा बोला क्या ठीक है जी अरे क्या हुआ हमेशे यही होता है लड़के को लड़की पसंद नहीं आई इसलिए देखने नहीं आए इसलिए कहा था गाउं का लड़का मत देखो अच्छा पिछले हफ़े तुम्हारे तरह से लड़का देखने आया था उसका क्य अरे लोग तो आई ही नहीं क्या कहा अपने अरे कुछ नहीं कुछ नहीं मैं यह एइपोर्ट जा रहा हूं पिक अप करने के लिए तुम भी साका जाना था नहीं था तुम्हारे पिचा का तुमने शादी करके ला यही बड़ी बात है अब क्या मैं अपने पोती को भी अब यह यह दुम्हारे लड़का अब यह दुम्हारे लड़कों को नहीं क्यों कह रही थी अभी पता चला मुझे तेरे रतनम बामा का लड़का आ रहा है इसलिए ना बच्पन में देखा था उसे अब वो कैसा देखता है पता नहीं कि अबन को क्या आ ku now that never ever daha ने चोटे मोटे लोग यह चोटे मोटे लोग मिना अकड़ के घुमरह है तुमारे पिता जी ने यहां राज किया था तू तो फौरं से फढ़के आ आया है अरे यह यहां अना कि नहीं था गाओं में इसे लाने का नहीं सोचा था हम सोच्थे हैं तहां होता है भावी गाउं का प्यार है कैसे छूट सकता है आप नहीं चाहोगे तब भी गाउंवाले आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे तो हमारे लिए आया हो ना यह लोग आड़ी की चाबी हम सब मंदिर जाका राते हैं क्या मामा इतनी भीड हमारे लिए आई है क्या हमारे लिए नहीं आए बेटा बलकि हम भीडवारे जगे पर आए हैं मंदिर में अगर बली तो हमारे लोग पहले आते हैं क्या भाई इतने साल यह लोग कहा रहे आज इनको गाउँ पर प्यार हा रहा है गाउँ से प्यार ब्यार नहीं है यह तो लड़की देखने आए वहाई तो देखा मैंने आए तू भी तूभी गाउँ चोडने के बाद भी रत्नम की जगह उसकी बीवी गाउँ और मंदिर की स चोड़ रहे वो पिक्चर के लिए था अरे मलेशया जाते ही पोटो कीच कर वाटसाप ट्विटर पर डालना चाहिए था ना वो सब में यूज नहीं करता यूज नहीं करते हैं पता है डॉनल ट्रॉप मुझे ट्विटर पर फॉलो करते हैं अरे यह अपने दोस्तों की इस नमूने को ठाके लिया है इसमें मेरी क्या गलती है इतना बड़ा आदमी उसे नी दिखा अच्छा नहीं तो क्या इतने लंबे चोड़े आदमी के बदले मुझे उठा लिया मटके के उपर मदगे चल साइडो यह माला तेरे पपा लेकर रहा है क्या जलो तार इसे मायराजा, वेलकम तो आर विलेज़ सबसे निराला है अपना यारा ओ मेरे देवा तू करते अब किरपा जग सारा करता है तेरी ही पूजा तर पे तेरे में उखणा सुले मेरे मन की सदा तेरे जबा में जाओ तो जाओ कहा ओ मेरे देवा तू करते अब किरपा जग सारा करता है तेरी ही पूजा ना कोई तेरे जैसा सब रंगों में तू ही है तेरी शरण में आके हर घम दूर हुआ ओ मेरे स्वामी मेरी दया पार लगा दो तेरी धरती है पूजंचारो दिशाए तेरी तू तो सब जानता है मन को पहचानता है तेरी महिमा है न्यारी तुझ से क्या चपा मेरे मन की बस यही प्रात्ना सुन लो ओ मेरे देवा तेरी बनी रहे किरपा ओ मेरे देवा तू कर दे अब किरपा जग सारा करता है तेरी ही पूजा पापी को नश्ट करे जब तू क्रोधित हो जाए पाप का नाश करे जब तू हुक मारे श्रदा के फूल तेरे चणों में चणाए आशिर्वा तेरा हम पे बना रह सगा तू तो सब जानता है, मन को पहचानता है तेरी महिमा है न्यारी तुझ से क्या चपा मेरे मन की बस यही प्रात्ना सुन्लो ओ मेरे देवा तेरी बनी रहे किरपा ओ मेरे देवा तू करते अब किरपा चग सारा करता है तेरी ही पूजा दर्ब तेरे में हुखाडा सुले मेरे मन की सदा तेरे जिवा में जाऊ तू जाऊ कहा ओ मेरे देवा तू करते अब किरपा चग सारा करता है तेरी ही पूजा क्या यार मलेशा में कोई लड़की नहीं मिली तो यहां लड़की देखने आया है मैं तो खुद वरण जाके लड़की देखने की सोच रहा हूँ और तु इस गाउं में लड़की देखने के लिए तुझे पता नहीं है क्या इस गाउं की लड़कियों के बारे में इस तरफ किसी का आना जाना हो तो तुझे सैंपल दिखा दूगा पक्का ये देखो आ गई अपने गाओं की एंजल शिल्पा शेटी समीरा रेटी देख लो लगता है आजी दांट साफ कर रही है मोटे क्या बोला उसने अरे कुछ नहीं जमाई राजा मलेशिया की लड़कियों को छोड़कर यहां की लड़कियों को देखने आया है तो मैंने सोचा मैं लगया तुम लोगों का सैंपल दिखा दूँ हम दुकान में मिलने वाला सामाने क्या सैंपल दिखा रहे हो हां बोला जमाई आज्या को कैसी लड़की चैएब पता एक्स्ज्जूज मी लड़की जो है ना शुशी लोनी चाहिए ए उस गाओ की बुदी लोग पानने को चलेगा न शूच्कर ले तुम्हें लोगों के साह online तो घ्रिपा पाई जाओ जाओ किया बाई कौन है यह लड़की मुट्टियार मामा की लड़की है लडकी दिखने आए हुए सारे लोग मंगोलियन क्यूँ लग रहे है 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 हाँ बस लड़का सुपर दिख रहे है ना कि LAUGH Grass Band नहीं जी यह मेरी बेटी है छल यार चलते हैं यह तो चोटी वाली लड़की है लड़की मलेसिया से आ रहे है न तभी यह मॉडन भंकिया आई हैं अहां हम देखें जी आमने भी पासपोर्ट बनवा लिया उड्डने के लिए तयार बैठे हैं क्या उड़ने वाले कि अ तुमको और नहीं आता है अरे दमाद को और इसको तो उड़ने नहीं आता है क्या दमाद है आप भी लड़की तो बुलाओ पहले बहार आजाओ मेरी लड़ली बेटी आजा आज़ा हमारी शादी को 20 साल हो गए कभी मेरी बीबी तरह नहीं सर्माई जितना यह शर्मा रही है अरे सुनों आप बोल रहे हैं आप बेटी के 20 साल हो गए है पंडित ने तो ब और बता भाई तुम्हारी शादी हो गई अरे अभी कहां मैं तो स्कूल में बढ़ता हूं अरे यह बहुत अची कोमेडी करता है और सब कुछ कोमेडी लगता है इसको मुझे लड़का पसंद नहीं है क्यों रही लड़की देखने गए थे क्या हुआ पता चला तुझे लड़की को लड़का पसंद नहीं आया सुशी लड़की नहीं देखकर अच्छा खाना बनाने वाली लड़की ढूंडेगा तो ऐसा ही होगा ना हम भी तो उसके रिष्टदार हैं हमसे लड़की मांगेगा तो हम ना थोड़ी न करेंगे हमें छोड़कर पूरे गाउ में लड़की ढून रहा है पता नहीं वो लोग क्या सोच रहे हैं लड़का देखे बिना शादी करूंगे ऐसा कहके भी शादी के लिए मना कर रही है तुम ही ने कुछ कहा होगा उसे मुझे पता है बगवान शादी करूंगा तो अपने गाउं की लड़की से ही करोंगा बोलकर और अभी मना कर रहा है इसका क्या मतलब है मुझे तो लगता है तू यहां शादी करने ही नहीं आया है पर कहां चला गया यह इस लड़की दिखाओ, इसके पीछे पीछे घूमो पता नहीं इसकी शादी कब होगी, कब मैं मलिश्या जाओंगा अबे, तु क्यों डेंशन ले रहा है? और नहीं तो क्या, क्या कमी ये इसमें पता? आठ फूट का लंबा खंबा है ये खड़े-खड़े पंका तो क्या सीलिंग भी साफ कर देता है? मैं पूछ रहा हूँ, अगर उसे ये पसंद नहीं आया, तो कब इसकी शादी होगी और कब मलिश्या जाओंगा बे रुख जा, आज मुझे बोलने तो सब सुनेंगे आज कल की लड़किया चाहती है कि उनका दूला एरोप्लेन में आये अटलीस्ट मुझे हेलिकॉप्टर में तो आना चाहिए न मैंने तैय कर लिया है, तुमारी शादी कराऊंगा और मैं मलेश्या उड़ जाऊंगा मैंने उसे बोला शादी के लिए मना कर क्या का तुने, तुने मना किया था, सब कटम हो गया, मिल गई तुझे लड़किया और हो गई तेरी शादी ये किसी काम का नहीं है, तु मलेश्या का टिकिन निकल, चाहे कितना भी खर्चा हो, मैं सब देख लूँगा पता है, तीस हदार खर्चोगा, जमाही राजा, समझने की कोशिश करो, मेरे पास बढ़ तीन सो रुपे ही है, और ये, या पना इकाम कर, चल जा, तुम लोगों से बात करने का कोई फायदा नहीं सुन भाई, तुने इस लड़की को मना किया था, शादी में मुझे इंट्रेस नहीं है बलकुल, लड़की देखना ऐसा कहा, इसलिए मैं गावाया हूँ, मैं उस आदमी से मिलने आया हूँ, मा को पता नहीं चलना चाहिए, जेल वाडन से मैंने बात कर ली है, हम उससे मिल स स अभल के साधी से मना कर दिया कोलिए इसने लड़की से पूछा कै बनाना आता हैा, तो लड़की पूछी, तुमें मतन बनाना आता है क्या, यह बोला, मुझे तो बस खाना आता बस इसी बात की मुसीबत हो गई, वरना है क्लार संदर्था गो देख कर rixक्तिकर को बना कर स के लिए हैं जमाई राजा ये लड़की तेरे लिए चलेगी क्या हारे भाई मुझे ऐसा लगता है लड़की तुरू लब करती है उसका तुझे देखना मुस्कुराना और मच्छी की कड़ी तुम दुनों के बीच कोई केमिस्ट्री स्टार्ट हुआ है जैसे ऐसा लग रहा ह क्या रहे ऐसे क्या घूर रहा है इस जनम में तरह को टूला मिलने ही नहीं वाला है मरता है दमता किसी के साथ गूमना अभे तरह जाने को बोला नहीं क्यूरी आधी रात को क्यों परेशान हो रही है तुझे तो मच्छी की गण भी पसंद नहीं है अभी मच्छी की कड़ी बनाने जा रही है हां उस विदेशी को मच्छी कड़ी बनाने वाले लड़की चाहिए ना ए तुझे तो घर में जाडू लगाना नहीं आता है ठीक से चलिए कड़ी बनाने यह सब क्या लेकर बैठी है मैं तुछे बना कर देती हूं उसे लेकर जाके खिला देना ठीक है उसे शुशी लड़की चाहिए ऐसा कहा उसने चालू नहीं मच्छी कैसे बनाने यह सिर्व इतना ही बताओ फाल तु बगबग मत करो मच्छी को अगर फिर सो गई क्या रुक देख तिर तुछे पागल लड़की तेरी ऐसी हरकत मुझे मारी देगी हलो भाई कहा हो चाहिए तुकान पर क्या ठीक आता हूं मैं क्या बनाया तुने चाहे दुकान खोली थी के तब की चाहे की पत्ती है शकल तो देख चाहे वाला कहता है अपने अपको भागा हुआ जेल का कैदी लग रहा है सब मेरी तक्तीर है एक महीने और रुक जा उसके बाद सीधा ट्विन टावर पे चाहे पीऊंगा तो जे तो स सब पता कर लिया है मैंने वो आद्मी बेल पे भी कभी बाहर नहीं आया है मुझत यहां पर आयोँ छे साल होगये उससे मिलने आज तक कोई ने यहीं आया ४स मगर उसने तो आप लोगों से में मिलने को मना कर दिया है तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ भाई इतना जज़बाती होना ठीक नहीं है वैसे भी वो कुछी दिनों में रिलीज हो जाएगा ठीक है सर अरे वो किसी बड़े आदमी का खून करके अंदर गया है अच्छा आप उससे किसलिए मिलना चाहते हैं उसने मेरे पाप को मारा इसी लिए मदुराय के गर्मी जान ले रही है मेरी जल्दी जल्दी मलेशिया का टिकेट कटाना होगा मलेशिया में ठंड होगी ना अबे तू अपनी बखवास को बंग कर तू पहले एसी चला कर रहा है अरे यह सब क्या हो रहा है एक काम कर तू गाड़ी निकाल जल्दी चल चल्दी निकाल एई किद्धर टाइम लगाओगे जल्दी करो तुमारा काम करना भाई सुन भाई यह बात और किसी को पताना चले और मा को तो बिल्कुल ही नहीं किस ने किया होगा जब डुकान वाला पेरुमल तो नहीं होगा इतनी हिम्मत तो नहीं करेगा इतनी बुद्धी तो नहीं है उसREAM मुझे तो नहीं लगता है जाय वाला होगा जाय हय जाई तको मैं भाई जो जेल में है उसने तुम्हारे पिता को नहीं मारा सारे गाउंवाले ऐसा ही बोलते हैं मेरा गाउं में आना पसंद नहीं इसे लिए मारने आये थे या फिर उस आदमी से मिलने पर सच्चाइका पता लग जाएगा इसे लिए इसका मतलब मेरा दुश्मन अंदर नहीं, जेल के बाहर ही है इतने दुनों से ये बैल यहां बंदा था, किसीने चारा तक नहीं दिया और आज माला चड़ाने आ गए शांदार बैल था, देखो ना कैसे मर गया पहले जब जली कटू हुआ करता था तब लड़के लोग भाग दोड़ किया करते थे और आज देखो सब पीके पड़े हैं अरे साब, गली-गली में दारों की दुखान होगी तो कौन नहीं पीएगा सुन भाई, काव में यही दो लोग वलिडेते हैं प्रो, हमारे गाउं में अगर कोई मर जाता तो लोग सोचते रोएं की नहीं रोएं? यह अकसर रिष्टेदारों को भी पता नहीं होता कि रोणा है की नहीं रोणा है और इधर देखो, यहाँ एक बैल की मर देबर सारा गाउं इखटा हो गया एई, वो हमारे मंदिर का बैल है, सब उसे बीटा मानते थे अपने से छोड़े गाउं में हर साल जली कट्टू मनाया जाता है इस पूरे गाउं में सबसे बड़ा जली कट्टू हमारा ही है देखो आज इसकी क्या आलत हो गई है जब तक रत्नम थे, सब चुप थे उसके बाद सब अपना रंग दिखाने लगया रत्नम के साथ ही सब खतम हो गया उनका लाया हुआ बैल भी खतम हो गया 20 साल से जली कट्टू नहीं जो हुआ न इसलिए बंद पड़ा हुआ है रत्नम के वेटे हो गया तो घोड़े पे देवता भी सुन्दर लगते हैं तुम्हारे पिता जब आते थे तो बड़े सुन्दर लगते थे मंदिर में रखने वाले देवता को काट-काट के रास्ते में फेट दिया दरिंदों ने कहाँ पे आकर क्या कम करने जा रहे हैं आज बीच बेशने गाउ में आये हो कल फसल बढ़ाने के लिए दवाई देंगे खेती में दवाई ड़लकर समसान बनाना चाहते हो क्या मेरे होते हुए कभी नहीं हो सकता है सर ये इस्तिमाल करने से तीन महिने में फसल तयार हो जाएगी इसे आपका ही मुनाफ़ा होगा गाउन्मेंट खुद ये मिलावट की बीज और दवाई इसलिए तो मुफ्त में देती है सर फिर आप क्यों रोक रहे हैं देखिए हम इसके बारे में सब कुछ जानते हैं आप जो मिलावट की बीज की बात कर रहे हैं वो हमारी धर्ती मा को धुका देने के समान है छे महिने में तयार होने वाले फसल अगर तीन महिने में तयार होगी तो उसे खाने वाला आदमी 90 साल की बजाए 60 साल में ही मर जाएगा आसपस के गाउं में इस्तिमाल हो रहा है आप क्यूं रोक रहे हो तुमारा तरीका कोग से बच्चे को जल्दी निकलने जैसा है पाइदा करने वाले को भी कस्ट और हमारे जमीन को भी कस्ट अगर अच्छा हवा पानी हो तो फसल अपने आप ये अच्छी होने लगती है मगर जब आप ये दवाईयां डालते हैं तो फसल उभर करी नहीं आती है परकृति को बरबाद करके हम सबसे पहले खुद को बरबाद कर रहे हैं सुनो भाई जी बोलिए इन सबको यहां से जाने के लिए बोल दो चलो निकलो यहां से सब लोग चलो आज आईए यहां से वरना गाउं की ओरते तुम्हें गोबर से नहला देंगी जो भी बोया है तूने यारा जो भी बोया है तूने यारा तू ही उसको काटेगा जो भी बोया है तूने आरा तू ही उसको काटेगा यही तो एक सच है बाकी तो है जूटे सारा जो भी बोया है तूने आरा तू ही उसको काटेगा प्यार से करो बाते सारी तुम प्यार से जीत लो क्यू लड़ते फिरते जगणा करते नफरत लाते क्यू महत्मा गांधी के आदर्शों पेच जलते रहो हिंसा होती भी नाशकारी ये हिंसा से तुम बचो कहे कबीरा सुन्भई सादो क्या है वो सबसे बुरा ये जात पात भेद भाओ दुनिया में सबसे बुरा जो भी बोया है तूने आरा तू ही उसको काटेगा यही तो एक सच है यही तो एक सच है बाकी तो है जूटे सारा जो भी बोया है तूने यारा तू ही उसको काटेगा जो भी बोया है तूने यारा तू ही उसको काटेगा यहां का फीट्स का कट्रोंय को अ कर भी तूने यहां पर बात कर रहां इसका को न जानते हैं आप हमारे गाउं के बैल को आखर किसने पकड़ा था राखता सकनु इसके गाउं के लोगों ने पकड़ा था इसलिए आज को बांद के रखे हैं कौन क्या है उसे जाने बगर कैसे बगर कला सकते हो इसलिए कहता हूं अंजान जगर पे बैल को नहीं लेके जाना चाहिए वो जो अर्साल है ना सब उसी की वज़े से हो रहा है उसने हिम्मत दिये इसलिए इनके इतने पर निकलाए हैं बोड़ा सद्य अंगल करवाएंगे तो सब शान्त हो जाएंगे बैल को नहीं पकड़ना था तो मंडी में लेकर उसे आता ही क्यूं हो गां दूसरा पर बैल तो मेरा है ना मेरे बैल को हाथ लगाने की कोई हिम्मत नहीं करता समझा तो करता समय करता समय करता है तो कर देखने वाले को मार दिता हमा गुरु मुर्ती तुरस के बैल को हाथ यो लगाया कि बैल पकड़ने वाले को अकेली छोड़कर तुम लो कहा गए थे जली कटी उत्षब का नजारा छोड़कर उसके बैल को हाथ लगाओगे तो अब आएसा ही होगा ना तुम्हारे साहत मुभ बंद रखो बोट दूरा लग गया मंदिर से संशान तक जाने नहीं देते लोगों से मिलने नहीं देते बैल को पकड़ने में क्या गलती है आगए बात करने हम अग कि अगर कि मुए कि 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 तुम अंदर जाओ अंदर जाओ जो मन में वो कीजिए कभी मेरी बात ही नहीं सुनो पिटा सामने से अगर यम्राज भी आए ना तो उसे डट कर मुकाब्ला करना सिखो हाँ कि आपको जो बोलना है बोलिए गाओ बहुत गहरा है मालिक ठीक होने के लिए छह मैं न लगेगा ऐसे कहा उन्होंने इनके भारों से ही तो नम जी रहे हैं बहन तुम रो मत है जो भी जरूत पड़गे मैं तुमें दूंगा मुझे जान से मार देते तो इतना दुख नहीं होता हात काट के आपाहिस कर दिया मुझे अब मैं के एक ऐसे काम करूँ इने के पीछे कईने यह षिक है इसे हालोगा लोग माइंगे और यह लोग आके पैसे देख़िए चुकर वो सुन लिएगा आज़े भाई क्या हुआ अरे जार सब लाए हो क्या महंगा था इसने चोड़ दिया चोड़ क्यूं दिया सब चीन के लिए कि आना चाहिए था ऐसे यह आ गए तुम लोग पेड़ उगाने वाले जो भी हो काटने वाले हम ही होनी चाहिए भाई किदर मिलेंगे खेद में जी मालिक मेरे सामने बैठने की भी हिम्मत नहीं है और मेरी बेटी से शादी करना जाता है जोड़ दो कि नशे में रहने वालों को दूद और जहर का अंतर नहीं पता होता तुम्हें भी सही और गलत का अंतर नहीं पता है देके जाओ उसको कि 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 यहां सादु भाई कभी यहां नहीं आने वाले आज केसे आ गए हाँ मामा भांजे के बीच में तकरार नहीं होनी चाहिए इसलिए आस तक चुप रहा हम है अपने बैल को बात के रखने के बजाए उससे पकड़ने वाले का हाथ काड़ दिया आपने क्या समझते हो आप कुछ भी करोगर मैं चुप रहूंगा जली कट्टू के वज़े से जो हाथसा हुआ है इस वज़े से जिला प्रेशासन काफी परेशान है दुबारा ऐसी घटना ना हो इसलिए परमीशन नहीं दी गई है अगर पमिशन देने के बाद दुबारा से इसा हाथसा हो जाएगा तो जिम्झारी मेरी ही होगी न सर देश में अगर चार अच्छी चीजे होती है तो दो गलत चीज भी हो सकती है अगर हमने अपने नितियों को छोड़ दिया तो बाहर वाले आकर के हम पर फिर से राज करने लग जाएंगे सर अब बात तो बैल तक भी आप उचिए आप लोगों की आपस में नहीं बनती है यही मुसीबत की जड़ है सर ये तो सच है कि हमारे बीच बनती नहीं अगर गाउं पर मुसीबत आ जाए तो हम छोड़ेंगे नहीं सर कोई भी जगडा नहीं होगा मैं सम्हा लूँगा सर कि सब लोग ध्यान से सुनिये आज मंदिर में धागा बंदन है आज से पंद्रा दिन में करूपू स्वामी मंदिर में यात्रा होगी और उसके बाद होगी जली कट्टु में जिस किसी को भी पैसा लगाने दे दीजिए इतना ही नहीं इस साल मेट्टु पल्ल्यम पट्टी के लोगों से पैसा उसुल लीजिए और सांसे जली कट्टु मनाएंगे क्यों भाई कोई भी इससा ले लेगा यह क्या पॉलिटिकल पार्टी है यह रुप ज़ाओ सारा गाओ एकटर तुम लोग बोलते जाए रहे हो समसां से जली कट्टु ता कर लग रखने वाले कौन है तुम्हारे पूरवा जी है ना अटा के रखेंगे और हम पर ही जुल्म करेंगे यह क्या बोल रहे है तो है रुख जाओ सब लोग रुख जाओ रख देंगे खाना से ले करके मंदीर तक की बात को लेकर लगता है हम लोग तब ही तो बहार वाले आगर फाइदा उठाते हमारा कैसे पूरे देश को खिलाने ह Pat aí इसी तरह लोग लग लड़ते रहे नो झाना तो खञंना खाने के लिए तब जाकर गाउं में एकता रहेगी इस साल जल्ली कट्टू में उसको भी शामिल करेंगे हिमात हो तो बैल को पकड़ कर दिखा देना तुम लोग जान से मार दूंगा एक काम करते हैं किसके बैल पहले मैदान में जाएंगे इस बात का फैसला भी कर लेते हैं यह कौन सी नही देगा हम लोग बेवकुफ है कि मेरे बैल को पहले खोलने से अगरा पती है तो पहले इन लोगों के बैलों को खोल कर दिखा देना भाई परमपरा और एकता से खिलवाल मत करो छोड़िये भाई अगर परमपरा नहीं तो एकता काहें कि परमपरा गाओं की एकता को कायम रखने के लिए होती है तुम्हारे लिए फैसला नहीं लिया गया है यह जली कटी परमपरा को एक दिन मैं मंदिर के अंदर भी ले कराऊंगा यह वादा रहा तुम से मेरा इसके होते हुए हमारी जरा भी कोई इजत नहीं करेगा और कितने साल इनकी जैगार करेंगे ऐसा क्या कर दिया उसने हमारे जली कटी में भाग लेने का मतलब हमारी ही बली देना है मेरे बात को अपने ध्यान में रखना चलो सब दौाओ के सारे बैलों के साथ उपस्तित होने चाहिए अहां बिल्कुल जैसा आप कहने वैसी होगा आफिक्रमत कीजिए नमस्ते सेवा तेरी करे के प्यारी मीली बड़ा सुप्मा में प्यारी प्यारी आखे कर मुझे कैसे निहारे घर में रहे तुभी सदा मन में तेरी शर्था है सेवा करके तेरी प्यारी मीली बड़ा सुप्मा में को प्यारी प्यारी आखे करी पूछे कैसे निहारे अरे आप सोच क्या रहे हैं भले चाहे कितने भी जगड़े क्यों ना हो जाएं है तो रिष्टेदार ही सुनो नियोता दी हुए बैल को घास मत खाने देना यह लिजिए यह काली इसे रख लो जी भईया क्या हुआ भाई वो नियोता दे रहे हैं और आप उन्हें मना कर रहे हैं तुम्हीं लोगोंने तो गाउं में काता कि सब एक है आप घर में ऐसा बोल रहे हुँ आप ले लो क्या भाई आप भी अर्षाली आजाओ यह लो है वजर से करो चलता हूं जीवन ये खुश्यों भरा सीखा मैंने तुछ से सदा बर्जी मन में प्रेम सुधा रंग लाई तेरी दोआ तेरे बेना जीना पड़ तो तू ही बता कैसे जीएं तेरे बेना जीना पड़ तो तू ही बता कैसे जीएं जब तक हम किसी को कम्यूर समझेंगे तो कोई हम पर भी अपना जूर चलाएगे समझे कारवा आहेगा अपनी मंजिल को यूही तू बदल जाएगा सचा है मन तेरा डर किस वाका है सेवा तेरी करके प्यारे मिले बड़ा सुक मन को दुराएग उस बचले को मंदिर के नाम पर दे दिया देखो कैसे मुझे निहारे खेलो रे खेलो अरे देखो जड़ा समझे कर पकड़ाना ठीक है अरे पास मत आने देना मारो तूम अधर चाहे कोई भी बड़े से बड़ा खिलाडी आ जाए हमारे बैल को नहीं पकड़ पाएगा बैल को जो पकड़ता है उसको बहादूर कहा जाता है इस साल मैं भी बैल को पकड़ कर खुद को बहादूर साबित कर दूँगा बाई बहुत कतनाग बैल है मार देगा एह वो बैल मेरा कुछ नहीं कर पाएगा मैं ही उसके गले में लगाम डालूँगा मेरे बैल पर किसी ने हाथ भी रखाना तो उसके हाथ उखाड़ के फैक दूँगा ए सारे बैलो किसी फिथार रगा दो जो पहले आएगा उसके बैल को हम पहले खोलेगे उमीद करता हूँ कि यह कार्गरम आपको बहुत पसंद आने वाला है आप सबसे मैं अन्रोज कर रहा हूँ कि क्रिप्या शान्टी बनाये रखें और बैल के पास ना जाए कहीं ऐसा ना हो कि वो बैल किसी को मार दे इसलिए थोड़ा साफधानी बनाये रखें और दूर रहिए लीजिया बैल को छोड़ा जा रहा है तैयार हो जाएए जो खेल में भाग ने वहां पर भीड़ना जमा करें और पारी है दूसरे गाउं के बैल की हाँ वह बैल भी तैयार हो रहा है और जल्दी वह आपके सामने आएगा अगर आपके सामने आया है अगर आप में से कोई भी उसे पकड़ता है तो विनाम के रूप में आप सबको 201 रूपे निये जाएंगे और बैल जूट चुका है देखते कोई उसे पकड़ पाता या नहीं पकड़ पाता बहुत तहीं से वो आगे बढ़ता जा रहा है हमारी संस्ता की तरफ से जो भी उसे पकड़ेगा उसे मिलेगे पूरे 201 रूपे तो पकड़ने की कोशिश कीजिए और जीती है 201 रूपे जा जाता है कि जो महनद करता है जो हमारी बनाईए ऐसा नहों की बैल किसी को मार दे और पीजे से अक्रमन कीजिए और जरूर कीजिए ताकि आप जीत सके हिमारी यही स्टेल का रोमांच है और यही स्केल का मजा है और अपनी गाउं की परंप्रा को आगे बढ़ा रहे हैं लगातार यह चौथा वर्ष है जब यह आयोजर यहां पर हो रहा है और यह राज चौथा बैल वा क्या खेल दिखा रहा है यह बगर पूरी मुस्तादी के साथ हमारे गाउं के लोग पकड़ने की कोशिश कर रहे ह और उसमें पकड़ लिया है आप जिखते हैं कि वह उसपर काबू कर पाता है कर पाता है वो पूरी बढ़ा रहा है लगएँ कोशिय रहा है आपके सामने और अब आपके सामने और यह रहा अगरा बैल आपके सामने और यह इंक आद भी श्रक लगा दिया जोर से उनके टीशन का नंबर 10 है और वह तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही नहीं पर दिया और इधर आपके नौजवान इस खेल को बहुत जादा मस्ति के साथ एंजोई कर रहे हैं और जितने भी दर्शक यहां पर आये हैं मैं उनका आभारी हूँ तैदिल से उने घन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्हों अपना चीन्ती समय इस कार्ग्रेम के लिए दिया है और वो आगे भी ऐसे ही आते रहेंगे इस बात के लिए मैं उनसे गुजारिश करता हूँ और यह ठीक यह एक नया पहला आपके सामने आ गया है देखते हिसे कौन पकड़ पाता है और फिर से चार नोचमान तूट पड़े हैं पूरी शक्ती दिखा रहे हैं देखते हैं बैल पकड़ने के लिए किसी को भी बेज़कर मेरी इसलत का कचा करवा दिया अब इसे सारे तलवार और हत्यार फेक दालो भाई कहा है वो तो बाह करना है पादा नहीं क्या करेंगे देख लेंगे अब हम भी कटेंगे कि अभी कि अधर तो नहीं है कि यह कि यह प्यह कि तृ तॉ अण CLY मादूराय जिला में आयुजित किये गए जली कट्टू की वज़े से जड़ी बड़ी गाउं में दंगा हो गया और दो लोगों की मौत हो गई दोनों गाउं में आतक चाया है सारे जली में जली कट्टू पर सरकार ने रोक लगा दी है और कलेक्टर के उपर भी प्रेशर आ गया है कि इस तरह का हादसा फिर आगे ना हो इस वाक्या से गाउं के लोग भी काफी दुखी है जैसे भागवान के बिना मंदीर अदूरा होता है वैसे ही रत्तम के बिना जली कट्टू अदूरा है ये बड़े दुख की बात है कि हम लोग जाती के नाम पे गूसर से जगण रहे हैं मुटीा मुटीा ये झाल पूस अथा है जाम झाल जो ये रहे हैं करिork निथां होगा शख़esser को कि अगर पंजयत को बुलाओ तो वो लोग उसे ही 10 साल गुज़र चुके हैं सब एक साथ मिलकर आएंगए तब कुछ कर सकते हैं ने यहीं बोला है चलते हैं कोई खंटा करते हैं जो भी होका देख लेंगे तो नाम लो तो लेडिस में ज्भड़ा तो होता ही है कहते हैं इस बार जली कटू जरूर होगा पता नहीं यह सच होगा कि नहीं सुन技巧 अपने घाई में मंडर आए bहुत साल उचुकें एक बात बता दो किसी ना किसी अरे भाई इसका मतला भाई इस साल भी तुमारे शादी नहें होगी क्या क्या बोल रहे हो अपने गाउं के एक बैल को पकड़ूँगा तभी शादी करूँगा ऐसी कसम खाई इसने अरे सारे आसपास के गाउं में ये बैल पकड़ने में सबसे उस्ताद है मुत्तु पट्टी मूर्ती का नाम यहां गाउं में बच्चा बच्चा जानता है एक बात कहूं मैं हमारे गाउं से कोई भी बैल नहीं पकड़ पाया इस बात का बहुत दुख है इन्हें बच्चों का खेल लगता ये जानते नहीं बैल के बारे में अगर बैल ने एक सिंग मारती तो ये लोग जिन्दी ये वर निवट पाएंगे उनको कोई कानून पता नहीं है इतने सालों से जली कट्टू यहां नहीं हुआ अगर इस साल भी नहीं हुआ तो जली कट्टू की लिस्ट से गवर्मेंट हमारा नाम निकाल देगी उसके बाद इस गाउं में कभी भी जली कट्टू हम लोग नहीं मना पाएंगे यहां के लोग किसी में भी साथ नहीं देंगे ऐसे ही बात करके लाडाई जगड़े करते रहेंगे कोई कुछ भी करे इस साल जली कट्टू होके ही रहेगा वो सब तो ठीक कह रहा है यो बाबू तो में जली कट्टू के बारे में क्या पता है तुम्हें बैलो में कांगाये, पलगारे, स्तेमारे, पलमारे, अलमपडी, इरूसरी, मड़मारू पुली कडू ऐसे तमिल नाड़ में 18 किसम के बैल होते हैं काला, सफेद, फूरा, खाखी, ऐसे और भी कई रंगे बैल होते हैं तमज में आया क्या, पाड़ा, किंदा, विलंगू, तिरसी, कुट्टूपूरा, यरंगेपूरा, बलपूरा, रससुरी ऐसे कई किसम के बैल होते हैं इसमें कौनसे बैल गाड़ी और कौनसे वाड़ी के लिए हैं, सिर्फ मैं ही बता सकता हूँ अरही, बैल में भी इतनी वराइटी होती है जैसे मसाला, डोसा, सादा, डोसा, मैसूल, डोसा, उन्यन, तपपा, टमाटो, तपपा, ये समने जे नहीं पता था क्या भाई, ये किसानों से जैसे बात कर रहा है, मलेशिया में इंजीनियर है, क्या इतने बैल होते हैं क्या, मुझे तो बस दो ही पता था, एक गाएं और एक बैल एक और भी है, अच्छा, वाड़ी का बैल अगवान के लिए चुपो जाए यार, वरना वाड़ी के बैल सी मार खाएगा कहां जा रहा है तुँ, मैं कहीं भी जाओ, तुझे क्या, वापस आते हुए हम पर हमला हुआ था, वो तो थोड़ा सा बजग गया वरना जान चले जाती पुरा गाओ तो दुश्मन नहीं जली कट्टू इस गाओ में सालों से नहीं मनाया गया है, कोड की परमीशन के बावजूद भी हम मना या नहीं मनाया इसी बात पर बहस करते रहते हैं चली कट्टू इस साल किसी भी हालत में इस गाउं में मनाया जाएगा ये पेरिमल भाई ने डिसाइड किया है रुको हर साल यही बात करते हो तुम पर तुमसे कुछ होता तो है नहीं गाउं के बड़े आदमी इनसे जैसे बात करो तुम कौन है बड़ा आदमी इनके पीछे लोग घुमेंगे तो बड़े आदमी हो जाएंगे क्या ऐसे देखा जाएं तो मेरे पीछे भी बहुत लोग खड़े हैं तो मैं भी बड़ा आदमी हूँ ऐसा आरा है जैसे सर्फ एक्सल का एड़ करने आ रहा हूँ सरूर इसके दुमाँ में कोई प्लान होगा क्या हूँ क्या हूँ अच्छा ये पंचायत कैसी चल रही है आज किसी का खून होगा क्या ऐसा लगता तो आज खून होगा यो तुम नहीं जाओगे अरे यार मैं जाओंगा तो तीन चार लोगों को ऐसी उड़ा के मार दूंगा इसलिए नहीं जा रहा हूं गाओं के सब लोगों को मेरे बारे में पता है वरना कौन पंगा लेगा यह तो मूँ पे बेस्ती करके चला गया तुम्हारे परिशानी को साइड में रखो पहले वाडी को बांजने के बारे में सोचो आस पास के सारी वाडिया हमारी वाडी से बड़ी है तो इसमें क्या परिशानी है तुम लोगों को बखो मत वाडी छोटी है इससे लिए हर पकड में आ जाएंगे बात करता है चाहिए यह वाडी हो चाहिए वह वाडी हो हम खेल समझ के खेलेंगे समझा और बैल पकड के दिखाएंगे समझा क्या है तुम लोग आपस में क्यों चगड रहे हो बोलो मैं यहाँ पर चुपचा बैठा हूँ इसलिए यहाँ पर बैल मैं आने वाले लोग सरपररं जारें इसके पास एक बैल रोख जली कट्त करवाना चाहता चाहिए तो उना नहीं करवा सकता गाओं के पास बहुत सारे बैल और बहुत सारी उर्त वह सब सबके लिए रीकत इंट के बाद करते तुम दोने के दुश्मनी के वजए से इतने साल तक जली कट्टू नहीं हुआ तुमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं मैं करवाऊंगा मुझे पता था तुम यहीं बोलने वाला है चुपरो मैं क्या बोलता हूँ इस साल का जली कट्टू मैं ही करवाऊंगा अगर कोई बीच में आया तो तो क्या कर लेगा इसे का रखना मैं अची तरह जानता हूँ जब तक इनके पिता थे उन्होंने जली कट्टू करवाया था अब उनका बेटा कराना चाहरा है करने दे उसे जाओ कराओ ए तू चुपकर बाप के बाद बेटा समालेगा यह सब पॉलिटिक्स में होता है अपने गाव में यह सब नहीं सुन मेरी बात इतने सालों पहले गाव छोड़ कर चला गया था अब आकर अधिकार जमारा है सब कुछ हम पर चोड़ते हमें पता है क्या करना है मंदिर में पूजा जली कट्टू यह सब गाव में एकता बनाने के लिए है यह जाती रीती रिवाज यह सब बीच में आये है गाव को एक करने के लिए मेरे पता ने जान दे दी इस साल जली कट्टू का महुत सब मैं खड़े होके करवाओंगा जिसे मेरा साथ देना है वो साथ रहे जिसे नई देना है वो दूर खड़े रहे कर देखे एक मौत होने के बाद रुका हुआ जली कट्टू अगर दूसरी मौत के बाद ही होना है तो वो मेरी ही मौत होगी अगि मौत है यह हमारे गांको बिल्कुल नहीं जानता इसको क्या पता राजनीति क्या चीज है बच्चा है यह हम हम सब मिलजूल के रहने वालों को यह लोग अलग करके खुद टार में खूम रहे हैं इहां यही हम जोकिंफा है है चाहे कोई भी इसका विरोध कर ले हम जली कट्टू एयुजित करके ही रहेंगे अरे यार यार यह रास्ता क्यों बंद है लगता है कोई खुदाई का काम चल रहा है लेट से जाते हैं चलो लेकिन यहां तो कोई लोग है नहीं पता नहीं क्या चक्ता अब यह कि आपी रास्ता बाहरा है अब यह किया यह रास्ता बाग्यां मैं उठाता हूं बहुत भारी यार नहीं उठेगा है कि तो खुद्ध चलिकर अज़ कि और अद राट कि एधाए कि पहुत कि तू गारी में बैठेगे लें प्रहुमिल प्रफुर वाइब दूए भाल, भूँ इस भी पारी शेंगे, भूचा है कि वहा है, भॉचश भो वेष्ट नोगा है, भॉच में एफ वाइब में एफ लिए्टाइब तूर ये जौज़ा है, वहा है। हरुतिudding औरुदये औरे में राय, हरे भी डिस हुआएऽ हैкий जह हुतु करता है कम अपसा कुछिए्या है कि उत वोंचे है भूलूँ कॉन्च यहर मुलू़? कौन थे यार वो लोग क्या हो रही है सब इतने सारों तो जली कट्टू के दंगल में मेरे पिता की मौत हो गए ऐसे गाउवाले समझ रहे हैं लेकिन ये दंगल किया गया था मेरे पिता की जान लेने के लिए मैंने ये जली कट्टू करवाया तो मेरे पिता का कुनी खुद बाखुद बाहर आ जाएगा क्यों भाई कलेक्टर ओफिस में जली कट्टू पर्मिशन लेने सब जवान लड़के आये हैं गाउं में बड़े बुड़े नहीं है क्या सब मर गए फिर तू क्यों जिन्दा है जा अंदर जा ये सब बोलने के लिए तू अपना काम कर चल तुम्हारे गाउंवालों के बीच में एकता बिलकुल भी नहीं है पर्मिशन देने के बाद फिर से जगड़ा होगा सर वो सब हुए कई साल हो गए अब हम सब मिल जुलके रह रहे हैं इसलिए हर गाउं से एक आदमी आया है अजी सर अगर आप चाहेंगे तो हमें पर्मिशन मिल सकता है एक काम कीजिए चैत्रबती पंचाय से जुड़े हुए सब गाउं से जली कट्टू करवाने में कोई अपती नहीं है ऐसी एक declaration sign करवा के लाइए फिर मैं देखता हूं क्या भाई क्या वो लाइए के गाउं वालों से पेपर पर लिख वाला गाउं के आदे लोग तो अंगुठा चाप हैं इन सब लोगों से हम लिख वाएंगे कैसे क्यों भाई सबका sign हमी ना मारतें फिर तो तेरी शादी करके दिहाएंगे मेरी शादी करवाओगे क्या जली कटूरे अरे यार ज़रा गाड़ी साइड पर लगाना अरे पर किसलिए ऐसे ही अगर हम लोग साथ गूमते रहेंगे तो कुछ नहीं होगा अलग-अलग टीम बनानी पड़ेगी मैं पहले जाकर गाउंवालों के sign लाता करेंगे तु सिर्फ मेरे साथ आना चल चलते मेरे बाबा ने बोला कि मैं तेरे साथ ना घूमूँ तेरे बाबा ने सब कुछ देखने को भी नहीं बोला था चलो तर मां इस पेपर पर आप sign करो मा तुम इसके लिए यहां आये हो यह पहले बता देते तो मैं खुद ही तु देते हो convenient अजाए है को यहां के बाड़े में अच्छा हो यह सोचना टौना धरम बनता है बेटा तुम्हारे पिता के मौत के बाद रुका हुआ Self aa छयाना चाहिये बेटा मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम अपने पिता की सपने को पूरा कर रहो पेटा यह बहुत अच्छी बात है सेar किसी को अ पर पिता की तुम्हारे पिता पर विगलान है तुम साइन करो उनकी याद हमेशा आती रहती है, साइन कर दिया नाम, कर दिया यह लोग, कम से कम तुम लोग अच्छे से जली कट्टी तो करवा दो बेटा, अहां करवाएंगे इस गाओं में तुम्हारे पिता का बड़ा नाम था, यही समय है, इस गाओं के सारे लोग तुम्हारा साथ देंगे, जाओ फिकर मत करो अब तो भाई ने भी तुम्हारा साथ दे दिया, अब तो जरूर हो जाएगा इस सब काम तेरे हाथों से यह होना लिखा है, तो जरूर होगा, करो बेटा सुनिये, यहाँ पर साइन कर देजिए अपने गाओं में जल्ली कर्टू होगा या नहीं, पता नहीं, हम अपने बेल को दुसरे गाओं में भिशते रहते हैं पता नहीं भाई, क्या बात कर रहा है तू, चल साइन कर, साइन कर, पता नहीं और कितने दिन जिल्दा रहा हूँ, मरने से पहले एक बर जली कटू देखना चाहता हूँ चिंता मत कीजिए, आप जरूर देखेंगे भाई, आपका साइन चाहिए अमा कहती है, साइन करने से उमर कम हो जाती है, लास याई कट बदे एक तो सुबह सुबह खेतों न गया, और मेरा पेड भी अच्छी से साफनी हुआ अरे, तुझी क्या बोलता है, ऐसा करता जैसे तू तू तो कभी करता ही नहीं होगा तुम क्यों इनके साथ गूम रहे हो, भाई वो आपका साइन लेने आए है अरे गहरे कोई भी लीडर बन जाएंगे, हम क्या जिन्दगी पर तुम्हारे गुलाम बन के रहेंगे तुम्हारे पिता ने जली कट्टू के नाम बे मेरे भाई का गला काट दिया था अभी तुम किसका गला काटने आए हो, देख ले ना, इस साल हम लोग भी इसी में भाग लेंगे और जीत के भी दिखाएंगे, समझ गए ना, जितना जल्दी हो सके यहां से निकल लो बढ़े आए जल्ली कट्टू करवाने बादे अरे गाड़ी ठीक नहीं चल रही थोड़ा इसमें ओइलिंग वालिंग करवाया करो ना तुर अध्नम का बेटा है ना, एक दम अपने पिता की तरह दिखता है अरे बाप आ गया यह, यह क्या कर रहा है चपल भेन के अंदर जा रहा है उतार पहले खड़ाब हो गया तुम्हें क्या लगता है विदेश में थोड़ी से पैसे क्या कमाली है तो हम सब तुम्हारी पूजा करेंगे क्या है हम क्या इतने बेकार लोग है हमारे पास कौन सी कमी है क्या यह हम नहीं करा सकते हैं कल तुम्हारा बाप आया था आज तुम्हारे बाप ने अपने अपने उसे मेरे बैल पकड़वाया इसलिए दंगे में मेरे भाई क्या कूर हुआ सुन ले अभी मुझे तुस्से कोई भैस नहीं कर नहीं है निकल जाए यहांसे वह बैल दो दिन से बंदा पड़ा है उसे चराने के लिए ले जाओ चल भाई निकलते हैं यह इंसान गुसने में क्य जली कट्टू में जरूर आईए हाथ में महंदी भी लगी होगी तो भी जली कट्टू देखने आउंगी कौन है यह भाई यह लोग अपने ही गाओं के हैं गाओं के लड़कों को तकलीफ होती है तो वह मजद मांगने इनके पास ही आते हैं अरे भाईया नमस्ते आई यह वह बहुत अच्छी है जाओं के बड़े लोग तो लड़ते रहते हैं कम से कम तुम जवान लड़के मिल जूर के रहते हो अच्टा है ठीक है ठीक है क्यों वाया साइन किया ना आपने अपने दूसरे गाओं में मैंने कई बार जाकर बैल पकड़ा और इदाम जीता है लेक के लिए तुम लोगी कर सकते हो क्या हम ने कर सकते बैल चाहे तुम पकड़ते होंगे पर बैल के लिए बादाम पिस्ता काजू तूर दाल मूंग दाल उढ़र धनिया जावार बाजना ये सब खिलाने वाले सिर्फ हम लोगी है तुम लोग नहीं समझ में आया ना कहा था ना अपने गाउं की लड़कियों की जुबान बहुत लंबी है ए क्या कहा उसके कान में वो मैं कह रहा था कि सारे गाउं में तुम जैसी समझदार कोई नहीं है हां एतना तो डर होना चाहिए इस पर जाए पर पट्टी मेटू पट्टी और ये भी अरे ये काला चकलू इधर क्यों आ रहा है पादल लोग जमाई राजा उड़नाई पंची की फितरत होती है इसे उड़ा दो जीना या मरना है इसे ही सोचने दो भाई ये ब्राइलर मुर्गी है उड़ेगी नहीं भाई से रात में चकने के लिए रखते हैं अच्छी बात ह थे मइघ समय क्या मैं जोता पैनने से तकलीफ हो रही है जरूर पहनूंगा तुकुछ भी पहन ले मामा पहले इससे साइन कर दे जानता था एक नए दिन तुम्हें मेरे पासाना ही होगा अगर मेरी छाइन चाहिए तो मेरी बेटी से शाधी कर लो तुम मेरा दोस्ट तुमारी बेठी से शाधी कर लेगा जादी, इसको पूछ पूरे 11 बेल है अरे आपको नहीं गिनना हो दमाजी दमाजी एक मिनट आपको एक कहानी सुनाता हूं क्या कहानी है मामा खेगड़ के कहानी दमाजी उन सब की कोई ज़रुवत नहीं है पहले तुमारे गाव वालों को बांध से खेथ में पानी चोड़ने के लिए बोली है तुम मुझे कोई पसंद नहीं आया आपको कैसा लड़का चाहिए बताए ना भाई डूंड के दे ना भाई घर में कभी खाना नहीं बनाने वाली इस लड़की ने इसे पसंद किया और इसके लिए ही मच्छी की कड़ी बनाना सीखा तुम लोगों को इतनी छोटी सी बास समझ में नहीं आती है क्या कब समझ होगे भाई कुछ समझ में आया क्या तुझे भी निसमें मैं पत सपने जो बूने हुए पूरे सभी सपनों के डोर ना तूटे कभी सपने जो बूने हुए पूरे सभी सपनों के डोर ना तूटे कभी तेरे बिना अब ना भाए गए तुझो मेरे लब पे आय हसे दिल की बात किस से कहे हम दुनिया लगे अब हसी बाद लो में उड़े रहा जिरे मेरा हाँ अरे अनलों के तुझे अब हसने तेरे दिल में सची सची बोलना ध़रकन के रही है दिल से दिल को जोड़ना हम तेरे भिनाब जी नहीं पाएंगे प्यार की राहों में तनहाना छोड़ना तलको में रखलू मैं तुझको चुपा के आदूर मुझ से तू हो जाए ना जब भी में देखूं ये मुझे को लगता है पूरी हुई मेरी हर आरेजु क्यों बेटा मामा क्लेक्टर आफिस से कुछ ख़बार आई क्या अभीदा कुछ नहीं आया मामा तो जाके पूछ टाज करो वरना हम कारिकरम करने ही पाएंगे ठीक है मामा अमा किसकी तयारी चल रही है तुम्हें लड़की वाले देखने आ रहे हैं ये क्या बात है लड़का ही तो देखने जाता है तुम मुझे देखने के लिए लड़की को घर पे बुला रही हो मैंने लड़की देख रखी है बहुत सुशील और सुन्दर है मैंने तो तैह कर लिया है वही मरी बहु बनेगी अभी मंगनी कर लेते है और शादी तुम बाद में कर लेना हाँ, एक बात बताना भूल गई वो लड़की जो है ना मच्ची कड़ी बहुत अच्छा बनाती है अब मच्ची कड़ी के लिए शादी करूँ क्या मुझे नहीं करने शादी लड़की देखे बिना ही बोल रहा है पसंद नहीं है इसका क्या मतलब है मतलब पसंद नहीं है अंदर आईया हम रसम शुरू करते हैं हमको प्यार तुमसे हो गया तेरी सुरत को नैनों में रख लिया तेरी तरप खिचता जाए ये मन मेरा कैसा है ये तुने जादो किया जब तक है जीवन हम संग संग जीएंगे एक तुझे से अब ना होंगे जुना जो सपने बूने पुरे हुए सभे सपनों के ये डोर ना तुटे कभी तेरे बिना कुछ ना वाय कभी कई तुझो मिले लब पे आय हसे दिल की बाते कैसे बताए दुनिया हसने लगे बादलों में उड़ रहा है आज दिल मेरा क्या बात है आज बहुत शोशरावा हो रहा है ऐसा क्या हो गया जली कर तुझे लिए क्लेक्टर ने पर्मिशन दे दिया यह बाई जड़ा देखना वह आ गए क्या नहीं आया भाई हां मामा वह आय की नहीं आये बटाओ वह अभी तक आये नहीं है जैसे आएंगे पेपर दे दूंगा मैंने एसपी आफिस का साड़ा काम निपटा लिया है तुम जल्दी से काम खर्ण करके आजाओ ठीक है मामा एए मुझे तुम मेले जाद एक तहसीलदार आए क्या नहीं आया यार तू इसको कान में बोलके आजा मैं क्या कह रहा था कि यह बाई मैं देखकर आता हूं कहां तू कौन है और मेरा हाथ क्यों खीच रहा है चाफ हूं सॉरी सर तहसीलदार आया के नहीं देख रहा था वह क्या उधर नीचे बैठे हुए है ऐसा क्या वह आपिस में भाई वह फाइलों के पीछे चुपके बैठे मुझे कैसे दिखेगा आये भाई कलेक्टर साब ने बताया था आपको भी सावधान रहने की ज़रूरत है दोनों की रजबंदी खिलाफ आप जली कट्टू कर रहे हो बहुत खतरनाक लोग है वो आप तो अभी विदेश से आये हो जली कट्टू का डेट फिक्स करके मुझे आके मिलिए यह लीज बता हूं कि सुनो मंजा पट्टी काला पट्टी शिवपट्टी कोलंपटी मुद्टू पट्टी सारे गाउं के लोग आ गया ना अगया तो यह पंडेट अपने आपको क्या भगवान समझता है उन दोनों के लावा बाकी सभी लोग आ गये हैं आप पूजा शुरू करें भगवान और खरीदने के लिए सही दिश्या दिखाईए इस गाउं मेरे वन कराते हैं अज़ अच्छी तरह से विस जबना रहा है किए कभी फूल भी दिश्या बता सकता है बेकुफ इस गाउं का भगवान हपला करें अच्छा बंड़ेता है आप यह लोग सफेद फूल आया है दाहिनी दिश्राची और देखकर ही बैल खरी दिये सुनों भाई बैल को चेक करके लिए वो भी एकदाम अच्छे से बैल एकदाम हश्च पुष्ट होना चाहिए समझे क्या आधिकार कैसे मरा रहे हैं अगर को घ्रच करे चारे हैं और कुष्टी को लोग बैल को पकड़ रहे थे बर अब तो यह लोग हमें ऐसा करने से भी रोग रहे हैं आई कुछ करो मेरे बाप दादा ने मिलके दिल से बनाया था वो मंदिर उस मंदिर की साफ सफाई और देखरेक के लिए रखाता उन लोगों को आज मंदिर पर हक जमार बैटे हैं यह लोग अपना समझते हैं अब से मंदिर की इस साल जली कट्टू हम अकेले ही करवाएंगे यह कैसे हो सकता है यह इतना असान नहीं है कलेक्टर पुलिस सबका परमिशन लेना पड़ेगा सहाब हमारे पाले हुए बैल को हम खुद ही पकड़ेंगे यहां सब लोग अपना अपना जली कट्टू आयोजित करने चले हैं अगर ऐसे छलता तो हमारे वीच में एकता नहीं है इस तरह बोल के वो लोग हमारी परमिशन कैंसल करवा देंगे भाई अगर ये दोनों किसी बात पर राजिन नहीं होते हैं तो हम लोग क्या करेंगे यह बताओ यार ऐसे बोल रहे जैसे किसी को पता ही नहीं जली कट्टू अगर इस साल आयोजित नहीं हुआ तो आस पास के गाउं के लोग हमारे नाम पर थुकेंगे और हम कहीं मूँ दिखाने के लायक नहीं बचेंगे यार ब्रेकिंग न्यूस कोर्ट में जली कट्टू पर जो कारेवाई चल रही है हाई कोर्ट जजजेस द्वारा जली कट्टू का आयोजन शुब आरम कुछ समय के लिए रद किये जाने का फैसला सुनाये गया है जली कट्टू के लिए मना करने वाली सरकार साल में 33,000 जानवरों को सिर्फ और सिर्फ मर्सी किरिंग के नाम पे मार देती है अगर कोई काम शुरू करना हो तो कोई आगे नहीं आता है पहले प्लास्टिक का यूज तो रुकवाईए जी कोई काम शुरू करना हो ना तो कोई आगे बढ़के नहीं आता अगर रुकवाने के लिए सब आगे आ जाते हैं से रोक नहीं लगाई कुछ लोगों के दबाओं की वज़े से इस उत्सों पे पूरी तरह से रोक लगा दी गई है सोचा था इस साल अपने गाउं में जली कट्टू देखूंगा लेकिन ऐसा हो जाएगा किसको पता था भाई इतने सालों के बाद चरी कट्टू गाउं में होने वाला था पर बैलों पर रोक लगा दी गई इससे हमारी भावना को ठेस पहुचिए या खेती बाड़ी से लेकर मच्छी पकड़ने वालों तक सारे परेशानिया उनी लोगों के लिए है दूसरों को इससे कोई फरक नहीं पड़ता जब हम सब लोग मिलकर इस समस्या का सामना करेंगे तब ही जाके इस समस्या का समाधान मिल सकेगा हम सब को आज अगर खेल के लिए हम एक हो गए आगे हर समस्या में हम एक हो जाएंगे इसी दर से हमारे बीच फूट डाल रहे है कहीं से आया हुआ आदमी इसको रोकने की हिमत कर रहा है इसका मतलब हमारे बीच में एकता नहीं है अगर एकता होती तो लाखों लोग जब मर गएते हैं हम लोग देखते रहे गएते ऐसे लोग जो लोगों की परवाने करते हैं जली कट्टू के खिलाफ पूरे तमिल नाडू में अंदोलन शुरू हो गया है जली के डूचाए राषा जली देंगे покуп regular जली के पुचाए राषा जली देंगेर नाडूंगे जली के चत्व है । और उनने से कुछ दोछ लगभों कर जेल भीजवा दिया धा जेल के अन ऑने गशा। करने वाले कि कौने मेरा कर आंगोलन करते हैं तुम जैसे लोग जो थड़क पर आजाते हम लूप परिशान करते हैं अब लोगों के बीच में खलबली मच गई है यह क्या रत्नम के बेटे की पुलिस ने खूब धुलाई कर दी दिल्ली में नहीं पूरे देश में जली कट्टू का आंदोलन शुरू हो गया है इस आंदोलन को रेकर दिल्ली की तारीफ जली कट्टू को लेकर सभी जगे पर की जा रही है साथ ना छोड़ेंगे अब हम सरा रोके से ना रुके अबना कारवा ना हो डर ना फिकर बस आगे बढ़ रोके से ना रुके अबना कारवा सदियों से जो चल रही है परबरा वो हो जाए ये वक्त कहए रहा सदियों से जो चल रही है परबरा वो हो जाए हर शक्स है कह रहा स्टूडेंट्स और आंदुलन से जुड़े सभी लोगों से आंदुलन समाप्त करने का अनुरोध करते हैं। आप सब लोग शांती बनाए रखें, कोई नुकसान ना करें। जितने भी लोग इस आंदुलन में शामिल हैं, उन तमाम लोगों की जजबे पे मैं फक्र महसूस कर रहा हूँ। जन्ता उनके साथ है। इस तरह के पारमपरिक उत्सफ को मनाने की परमेशन दे देनी चाहिए। सरकार कुछ जल्द से जल्द इन लोगों की मदद करनी ही चाहिए। तभी राज्य में शांती रहेगी। ए सज बोल, नहीं तो बहुत मानूँगा। इन लोगों का फैसला होने तक हमारी खट्या-खड़ी हो जाएगी। सर, किसको पूछ कर इनको पकड़ा है। इतना मारा है इनको, मारने का कि इने वीडियो निकालकर वायरेल कर दिया। ज़र छोड़ो इनको। ओके सर। क्या कुत्ते की तरह मारा हमको पुलिस ने हर। तुझे कैसे पता। सिर्फ मुझे नहीं, तारे लोगों को पता है। किसी ने वीडियो बना करके वाटसेप पर डाल दिया। अरे याए। इसका भी कोई वीडियो निकालता है क्या। इससे तुतार दी। ए भाई, अब कहा जा रहे हो तुम लोग। अगले प्रोटेस्ट के लिए। तुम चाहे प्रोटेस्ट करने जाओ या कहीं भी जाओ। रास्ते में हस्पिटल में मुझे भरती करतो। अब मुझसे और नहीं होगा भाई। जली कट्डू के नाम पर मुझे बली नहीं चड़ना। इस भीड को हटाने की पुलिस ने बहुत कोशिश की लेकिन ये लोग माने नहीं। जिस आंदुलन का नेता होता है, वो बिना नतीजे के खतम हो जाता है। मगर इस भीड का कोई नेता नहीं है, इसलिए ये जरूर नतीजे पे खतम होगा। यहां पर कित्री बड़ी प्रॉबलम हो गई है। और तुम लोग कहां से आ रहे हो। और ये चेहरे पे लिष्टे क्यों लगाई है। पुलिस ने पीटा है यार हमको। ना हो डर ना फिकर बस आगे बढ़। रोके से ना रुके अपना कारवा। सदियों से जो चल रही है मरंबरा वो हो जाए। ये वक्त कह रहा। सदियों से जो चल रही है मरंबरा वो हो जाए। हर शक्स है कह रहा। अभी अभी सूत्रों के द्वारा पता चला है के जली कट्टू आयजित करने की लडाई को लेकर दिल्ली सरकार ने इजाज़त दे दी है जिसकी वज़े से लोग खुश है चत्रुपती पंचायज से जुड़े सारे लोग ध्यान से सुन लीजे इतनी तकलीफों का सामना करने के कई सालों बाद तुम्हारे गाउं में जली कट्टू होने वाला है अभी सब लोग इंगिंटरी से मनाईए अब सब लोग घर जाओ अभी क्या बोलने आयो तू अपने बेटा जसे दिखता है यहीं बोलोगी ना हरे छोड़े यह अपना बेटा सूपरस्टार एमजीयर की तरह दिखता है ना कि चलो किसी तरह जली कट्टू का होना पक्का हो गया है अरे बाई रत्म के बेटे ने आखिर करके दिखा दिया जा तुम भी अभी वो लोग जिंद आतिवाद की लडाई पता नहीं कितनों की जान लेगी सुना सब लोगों ने गाओं कमेटी ने परसो जली कट्टू आयोजन करने का फैसला किया है सभी लोग नहां दोकर साफ शुत्रे कपड़े पहन करा है दारू और मांस खाने की सक्त मनाई है सुनलो भाईयो यह हमें न चुमोरे चुमोरे बस्ती से जी है चुमोरे चुमोरे मस्ती चाड़ी है राहों में खुश्यों की मन्जिल खड़ी है चुमोरे चुमोरे बस्ती से जी है चुमोरे चुमोरे मस्ती चाड़ी है चुमोरे चुमोरे मस्ती चाड़ी है राहों में खुश्यों की मंजिल खड़ी है रंग महनत हमारी लाई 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 मन की मुरादे हमने पाई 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 रंग महनत हमारी लाई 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 मन की मुरादे हमने पाई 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 शुमोरे शुमोरे बस्ती से जी है शुमोरे शुमोरे मस्ती चाड़ी है चुमोर चुमोर मौजबर सी है, राहों वे खुश्यों की मजल खड़ी है अपनी धर्थी की इजद जान से बढ़ के करो, इसी मेटी से तिलक मादे पे तुम सारे करो ये खेत फुसलों से जब लहाएंगे, मन में उम्मीदों के ये बूल के ले जाएंगे गूप में सब के लिए जोजते किसाने हैं, हमको अपनी मेहनत पे देखो अभी माने धड़कन सीने में अजब साशोर करें, लग लगी रहे तेरा आसिस यू ही मिले जुमोरे जुमोरे बस्ति सेजी है, जुमोरे जुमोरे मस्ति चाड़ी है जुमोरे जुमोरे मौसमरसी है, राहों बेखुश्यों की मंजिल खड़ी है तपा के जिस्म हमने लोहा कर लिया गरा त्यारे तूफानों से क्यों अपने होसलों में है दम जाने है जग सारा कोई नहीं बूलता ये बात और है अपना दिल है सबसे बड़ा छूटे मूटे वादे हम नहीं करते सब है अपने हम सबसे प्यार करते सिंद की चार दिन की कुछ नहीं प्यार बिन सब के मन में हर गड़ी भजे वो ही पेव धुन जुमोरे जुमोरे बस्ती से जी है जुमोरे जुमोरे मस्ती चाड़ी है जुमोरे जुमोरे मौसमर्सी है राहों में खुश्यों की मंजिल खड़ी है रंग महनत हमारी लाई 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 मन की मुरादे हमने पाई, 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 पाई रंग महलत हमारी लाई, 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 लाई मन की मुरादे हमने पाई, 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 पाई जुमोरे जुमोरे बस्ती से जी है जुमोरे जुमोरे मस्ती चाड़ी है जुमोरे जुमोरे मौसम हर्सी है भाई जेल से वाड़न का फोन आया था कि तुम्हारे पिता का कातिल कल छूटने वाला है मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है शायद जानबूच कर रात में छोड़ा उसको और उसका खून करवा दिया मुझे तो लगता है कि सारा प्लान करके किया गया है वो एक्सिडेंट की बॉड़ी कहां पर रखी हुए मोर्चुअरी में जाकर देखिए अरे चलो बहन चलो चलो उठो चलो यहां से उस दिन मेरे पिता को फोन करके आपने पुलीस टेशन बुलाया था गर से जो गए वापस जिन्दा नहीं लोटे मेरे पिता के कातिल को सिर्फ आप जियल में मिलने गए थे अब इधर भी आये हो इसका मतलब जरूर आपका मेरे पिता के कातिल से कोई संबंध है अरे तेरा दिमाग तो खराब नहीं हो गया तो मुझे पे शक कर रहा है उस दून तेरे पिता को मैंने ही फोन करके बताया था जानते हो क्यों बुलाया था सुनिये जी पढ़्यार ने फोन किया था गुर मुर्ति के भाई और मालसमे के भाई को किसे ने मार डाला है मुझे तरके पैड़ो क्या मोलते हो देखी सर हमारे आदमियोंने कोई गल्ती नहीं कि इंग लालच में लोगोंने बैल को पकड़ा था इस लिए इन लोगोने ने मेरे भाई को जान से मार डाला अगर हमको मारना ही होता थो हम सबको मार देते अधेरे में आकर मारने वाले हम कायर नहीं है मेरे भाई का जिननों भी खून किया मैं उन्हें जंदा रही छोड़ूंगा जमीन होया पाताल उन लोगों को ढूंड ढूंड कर मैं उनके गले काट दूंगा मारना ही था तो तुम्हें मारता तुम्हारे बैल को नहीं अके लिए आदमी पर हमला करें हम ऐसे कायर न हैं अरे मैं क्या कर सकता हूं दो लोगों को काटकर माला गया यह बात s.p. तक पहुंच गए तो बड़ा बाबाल हो जाएगा आप कह रहें कि हमारे गावाले ने कुछ नहीं किया और वो बोल रहा है कि हमारे गाउं के लोगों ने कुछ नहीं किया, केस तो डालना ही पड़ेगा मुझे पता था ये सब तो होगा ही, इसलिए पहले ही कहा था मैंने, जली कटी में इनको शामिल मत करो तुम लोग को एक करने का सोचा मैं, ये मेरी गलती है, छी, तुम लोग की वज़े साई पूरा गाम अलग हो गया है, केस मत बनाजी सर, जली कटी में खून हुआ कलेक्टर को पता चलेगा तो, सिर्फ जली कटी नहीं सर, कोई भी पारपते वहार हम लोग नहीं मना पाएंगे सर, बैल ने मार दिया, ऐसा केस में लिख दीजिए, कहां जाएंगे भाग के, गाउं में ही तो रहेंगे न, हम देख लेंगे उनको, सुनो, इस समस्या को हल करने के लिए किसकी बली देनी है, पता मुझे, कुट्तों के दूम, कभी ने सुधर होगा तुम लोग, साथ में म कुट्स बाइब देख रहें एए, क्या वह देख रहें? आरे बापरी, टायर मंचड़ हो गया है, क्या है यह, रास्ते में किसी ने की फेंगा था, भाई, रूब वो टायर बदलता हूँ क्या हूँ प्राइब करते हैं जीवन ये पुश्यों भरा, सीखा मैने तुछ से जदा, पर सी मन में प्रेल सुधा, रंगे लाई तो, तेरे बेना जीना पड़ तो तुही बता कैसे जीए, तेरे बेना जीना पड़ तो तुही बता कैसे जीए, कि एडिरे बेना जेना पड़ तो तुई बता कैसे diff क्यों दीदी अब इस तर्हां फोटो कि तरफ देखने से क्या और होगा अज और पती के साथ हुआ है वो कल तुम्हारे साथ अब इस गाव में कुछ नहीं रखा बस आप तो मेरे साथ मलेशिया चलो कौन दुश्मन है अगर पता हो तो लड़ सकते हैं यहां तो अपनों ने दुश्मनों के भी इसले रखा है तुम्हारे मलेशिया जाने के बाद दो साल तक केस चला उसके बाद पता चला कि तुम्हारे पता के खून के अलजाम में एक आदमी को जेल हो गई है उसको देखने में जेल भी गया था पर उस आदमी ने मिलने समना कर दिया मैं उसके बीवी से मिलने के लिए भी गया उसकी औरत ने कहा कि तुम्हारे पिता को उसके आदमी ने नहीं मारा है पैसों के लिए उसने किसी और के खून का इल्जाम अपने सर पे ले लिया आज ही पता चला कि ये जिल से छूटने वाला है तो मैं उससे मिलने आ गया उस बेचारे को भी मार दिया तुम्हारे पिता की मौत की सचाई किसी को पताना चले इसलिए इसका खून किया गया है भाई एक मनद में जाकर आओ तुम्हारे पिता की केस को डील कर रहे है पुलिस वालों से मैंने पूछताश की केले के जड़ ताटने वाले हतियार से वार किया गया था पुलिस अपनी पूछताश कर ही रही थी कि इतने में इस आदमी नाके सरेंडर कर दिया और केस बंद हो गया वैसे हतियार तो सिर्फ गुरुमूर्थी के आदमी ही इस्तिमाल करते हैं और दाए हाथ से इस्तिमाल करने वाला इस पूरे गाउं में सिर्फ नोटांगई माला सौमी है अरे, लेफ्ट हैंड यूज करके एविडिन्स छोड़के जाना पुराना टिकनीक है दोनों चीजों के हिसाब से किस पर शक कर सकते हैं खून खराबा होने के बाद भी काउं में एकता रहे इसलिए वो लोग केस दिये बिना ही चले गए वो लोग मेरे पिता के खूनी नहीं हो सकते अकेले जाकर कोई मेरे पिता को मार दे इतने कमजोर नहीं थे वो उनके बाहवदूरी के बारे में मैं अच्छी तरह से जानता हूं स्टेशन से घर जाते समय रास्ते में ही मारा होगा उनको इतनी प्रॉबलम में भी वो मेटूपट्टी से क्यों गए थे जली कट्टू में खोला हुआ वैल मेटूपट्टी में खड़ा है ऐसा बोला था उसे लेने ही किया था वैल तो उसी रात को घराया था मैं नहीं उसे बांदा था बैल मेटू पट्टी में है ये किसने बोला था भाई अपना बैल मेटू पट्टी में है वो मैं देख लेता हूं कोई लाड़ाएं नहीं किरेगा जाओ सब लोग यहां से जाओ एक बात बताईए पेरो मुल और पिता जी की बीच कोई समस्या थी क्या जैसा ओफिसर ने कहा क्यों न हम उसका दिया हुआ बीच खेट में उगा कर देखें फसल ज्यादा होगी तो फायदा हमारा ही होगा अरे आज अगर हम अपना फायदा देखेंगे तो कल हमारे बच्चे सड़क पर आ जाएंगे अगर हमारे बाप दादा भी यही हिसाब लगाते न तो आज हमारे बच्चे सड़कों पर भीग मांग रहे होते ना तो उनके पास जमीन होती ना तन धकने को कपड़े नफा अजमी है करण रुपिक रिश्वत भी दो तो भी गलत काम नहीं करेंगे मुझे नहीं लगता कि इस बात के लिए वो खून कर सकता है क्या सोथ रहे हो बाबुजी गाओं में किसी को मार कर जाती बाद के नाम पे दंगल कराना चाहते हो बोलो मिल जूलकर जली कटू मना रहे गाओंवालों की बीच तुम फूट डल ने की सोथ रहे हो तुम्हें अपना पिता कहने को ना मुझे सच में शरम आती है छे एक बड़ा आदमी बनने के लिए दिन रात मेहनत करके इमानदारी से जिया नहीं जा सकता चोरी और धोखा करेंगे तब जी सकेंगे रतनम के पीछे में दुम हिला कर घुमता रहा गाओं में किसी ने भी मेरी इज़त नहीं की तुम्हें क्या लगता मेरी इज़त की किसी नहीं की रतनम एक अच्छा आदमी था मंदिर की जमीन को किसी को फ्री में मांदिना, अलग-अलग मत माटना, ऐसा कहता था, उसने नहीं सुना पिछले साल मंदिर का पैसा उधार दिया, पर किसी ने भी आज तक नहीं लौटाया अगर पूछो तो कहता है, इस साल वापस करेंगे, ये सही नहीं है भाईया और क्या करने को बोल ले, पास के गाउं की दो तिन पार्टी मंदिर की सारी जमीन भाड़े पर माग रहे हैं, बोल रहें अच्छा पैसा देंगे, व्याज की पैसे डबल देंगे ऐसा कहते हैं, इन भीकारी गाउवालों को देंगे तो कुछ नहीं मिलने वाला, बेकार में करके इस जमीन से सोना निगालने वाले एक किसान लोग हैं, पानी नहीं होगा तो क्या करेंगे, इसे जमीन से आने वाली आमदनी से बच्चों का मुंड और शादी विवा हर पार्व तो हर बनाते हैं, इसी पे तो निर्भर है हम, अगर यह भी छिन गया तो क्या होगा, भ मंदर की आमदनी के लिए कहा था, भगवान के भक्तों को रहने के लिए भी जगे चाहिए होती है, कहते हैं अच्छे लोग बहुत सालों तक जिन्दा नहीं रहते हैं, उन्हें जाना पड़ता है, इसलिए मैंने उन्हें उपर पहुँचा दिया, वो अच्छा आदमी था, इसलिए किसी ने उसका मंदर थोड़ी बांदा था, जाती वादी दंगल मैंने नहीं करवाया, इनकी दुश्मनी तो आपस में पहले से ही थी, उल्टा मैंने उनको मिलने से रोक कर रखा था, मैं नहीं जानता है वो लोग कौन थे, जो आपको मारने आये थे मेरे गाउं में, यहां मरते तो मुझे पर नाम आता, और चातिवाद के नाम पर दंगा होता, इसलिए मैंने रोका हूं, माला सौमी, आपने मेरे भाई को नहीं मारा, यह मुझे अभी समझ में आया, अगर आप मेरे बड़े भाई का खून करते, तो सामने आकर कबूल करते, इसलिए आपको डरने की कोई दरूरत नहीं, हम दोनों की दुश्मरी करवा के कौन फाइदा उठाना चारा है, इसका काम वालों को क्या पता चलेगा, यह कोई बहुत अच्छे इमानदार आद्मी है, क्या है रोग? मुझसे भी ज्यदा कई बेवान लोग है इस गाओ में, जब तक गलती पकड़ी नहीं जाती, सब इमानदार कहलाते हैं, अगर जो पकड़ा गया वो चोर कहलाता है, और जो के बाद हम उसे जंदा नहीं छोड़ सकते हैं, चलो, निकालो तलवार, गाड़ी निकालो, एक मिनिट, मेरे पिता का कातल है वो, यह जानकर भी अभी तक उसे मैंने जान से नहीं मारा, पता है क्यूं? मैं नहीं चाहता कि मैं ही जली कट्टू आयोजद करू, अगर आप भ अपनी वाड़ी में बैल सर उठा कर चलता है, तो उसके मालिक को उस पर बहुत गर्व होता है, इतने सालों से बंजर रही यह वाड़ी, आज इसमें जान आ गई है, आज इसमें जान आ गई है, आज बिलकुल सही, है बरो, जरा बताना ये लोग, ये वाड़ी का कच्रा लेकर कहां जा रहे है सब, वाड़ी की तैयारी हो रही है, अइस्टा क्या, किसी की शादी है क्या, अरे यार, तुम इतनी टेंचन के लिए रहे हो, अरे सुनो भाई, पंचायत के बाद पैरुमल कहीं दिखाई नहीं ये आया, ये बाई, एक सुमो आ रहा है उस तरफ, ये दुराई, लगता है वो लोग मंदर की तरफ जा रहे हैं हुआ शाय दूस तरफ होगा देख चलिंग बहुत्त है अह अ हुआ अ हुआ हुआ रहे है हुआ अजय को नजना झाल नहां। गुग अचर रज़ न ए्रीड़... जच जब जब दो구... कि अगे जिस वक्त गाउं में आये था उसी वक्त तुझे मार देना चाहिए था सिर्फ तुझे डरा कर नहीं छोड़ना चाहिए था तुझे क्या लगा मैं इतनी जल्दी सब छोड़ कर चला जाऊंगा अगर मैंने जली कट्टू का योजन नहीं किया तो मैं किसी और को भी नहीं करने दोगा जब मुझे पता चला कि तुझे मेरे पिता का खुनी है उसी वक्त तुझे जान से मार देता लेकिन तुझ अभी नहीं मरेगा मेरे पिता की जगा मैं ही इस जली कट्टू को पूरा करूँगा ये देखने के बाद ही तु मरेगा सुबा होते ही तेरी तु मरेगा और किसी के नहीं याद रखना तु इसे गाव का कोई बड़ा आदमी वादी में मर जाया तो जली कट्टू कैसे बना ले बताओ अब बना ले तु जली कट्टू मैं बताता हूं कैसे मनाता जली कट्टू मेरे पती को बेल पकड़ते हुए बहादूरी से देखा इसलिए मैंने उनसे शादी की हाथ में महली सजा के खुशी से जली कट्टू देखने आओं ही को जाने कितने दिन जिंद्धा रहूंगा मरने से पहले जली कट्टू देखके जाना जाता हूं कि अब कि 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 थोड़ी ही देर में 20 साल पुराना उत्साव हमारे जकल बट्टी, सीमा बट्टी, मंजा बट्टी, मेटू बट्टी, मेटू बट्टी, फुला मंगलम ये सब बांचो गाउं के पंचायत मिलकर जली कट्टू उत्सवता आरम करने वाले है तिसरा टोकन क्यूं डाल ले हो, बाड़ी में इतना भीड होने वाली नहीं है नेरा बैल भीड को देखकर ही घूमता है, साउन नमर का टोकन लो क्यों भाई, उसके बाद क्या हुआ? एक कहता है मैंने राज किया था, एक कहता है मैं राज करूंगा पहले सब लोग इंसान तो बन जाएं जब तक जिन्दा थे अच्छा काम नहीं किया, कम से कम मरने के बाद तो उनका नाम बदनाम न करो तुमझे लीकटू शुरू करो, बाकी मैं देख लेता हूँ इतने लोगों को खशिते ही खटा होते देखकर कितने साल हो गए देखो तो, माला स्वामी दूम्डी उपर आजाओ अख्वा देखो अख्वा देखो हमारे मंदिर का बैल वाडी के आंगन में आ रहा है मुझारिश करता हूँ के कोई गल्ती से भी उसे ना पकड़े यह बहुत ही खतरनाग होगा तो प्लीज कोपरेट करें ऐसे मिल जलका कीशी और ने जली कट्टू नहीं बनाया होगा